पिछले वीडियो में control and coordination chapter हमने पढ़ लिया है, उम्मीद करता हूँ आपने वो वीडियो देख ली होगी। तो आज वक्त आ गया है अब उस चैप्टर का टेस्ट देने का, यानी चेक करने का कि आपने कितना सीखा। तो आज हम उसी चैप्टर से control and coordination, नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर से MCQ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, 50 MCQ क्वेश्चंस। साथ साथ आपको करना क्या है, कमेंट करना है और चेक करना है कि देखते हैं आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं और आप भी साथ साथ जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे और फिर मैं आपको आंसर बताऊंगा कि सही आंसर क्या होगा। चेक करो आप कि आपके 50 में से कितने सही होते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, central nervous system consist of. Central nervous system में वो किन चीज़ों से बना होता है या सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कौन कौन सी चीज़ें होते हैं? Brain and spinal cord, option A. Option B brain and visceral nerves, option C cranial spinal, option D है नन ऑफ these. तो चार ऑप्शन आपके सामने है, आप बताइए जल्दी से कमेंट करिए कौन सा आंसर सही होगा। Option A B C D कौन सा होगा? कई लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया है, कुछ लोग ए बी, जी बिल्कुल करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। जिन लोगों ने ऑप्शन ए कमेंट किया बिल्कुल सही है आपका। Brain and spinal cord, ये मैंने आपको कल ही वीडियो में बताया था पिछले वीडियो में कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड है उसको कंबाइंड फॉर्म में क्या कहा जाता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं आज का second question. In animals for receiving sounds the sense organs are. Animals में साउंड रिसीव करने के लिए कौन सा सेंस ऑर्गन होता है? Okay, photo receptors, olfactory receptors, phono receptors या टेक्टो रिसेप्टर्स। तो यहाँ पे देखो बात किसकी की जा रही है, साउंड की, है ना, ये रहा साउंड। और साउंड और ऑप्शन से देखो तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं पता, आपने one word one word substitution भी पढ़ा है इंग्लिश में तो आपको पता चलेगा फोनो जो वर्ड होता है वो साउंड के लिए यूज होता है। ओके, तो देखते हैं ऑप्शन कौन सा टिक कर देगा, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट। आप लोगों ने सी किन लोगों ने कमेंट किया है? हाँ, काफ़ी लोगों ने, वेरी गुड, शाबाश। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, फोनो रिसेप्टर्स। ओके, बाकी ये फोटो रिसेप्टर्स आपको पता है लाइट के लिए होता है, ऑल्फैक्टरी भी आपको बता रखा है, और टेक, टेक्टो नहीं बताया मैंने आपको, टेक्टो मैं बता देता हूँ टेक्टो किस चीज़ के लिए होता है। टेक्टो जो होता है टेक्टो रिसेप्टर टच के लिए होता है। बाकी तीनों तो मैंने पिछले वीडियो में आपको पढ़ा दिया है। ओके, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। The response, the response of plant to light is called. The response of plant to light is called. Comment करो जल्दी कौन सा आंसर होगा, जल्दी। चलो देखते हैं इसका कौन सा आंसर होगा। लाइट के लिए लाइट वर्ड यूज हुआ है यहाँ पे, लाइट के बारे में पूछा गया है, तो लाइट के लिए फोटो जो वर्ड होता है, फोटो का मतलब ही लाइट होता है। तो response of plant to light is called phototropism. Option A बिल्कुल करेक्ट होगा थर्ड का। Very good. Question number 4 देखते हैं।
Plants hormones are, plants hormones are क्या है वो? Physical substance, chemical substance, both of them या none of these. Plant hormones जो है, प्लांट हार्मोन्स वो है क्या? फिजिकल सब्सटेंस है, केमिकल है, both of them, none of these. बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। हाँ बिल्कुल सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, केमिकल सब्सटेंस। ये मैंने आपको वीडियो में बताया था, समझाया था इसके बारे में। मज़ा आ रहा है ना? जल्दी से वीडियो को लाइक करो और फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। और हाँ, अपने सभी दोस्तों को शेयर करो, अभी भी बहुत सारे लोग नहीं आए हैं, उनको इन्वाइट करो जल्दी से लाइव में। Question number five, out of the following which is not a part of hind brain. इनमें से कौन सा हिंड ब्रेन का हिस्सा नहीं है, कौन सा पार्ट? तो हिंड ब्रेन के हमने तीन पार्ट्स आपको बताए थे कल, क्या क्या बताया था? मेडुला ओलंगेटा, पोन्स, सेरिबल, सेरिबलम। तो आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन डी। ऑप्शन डी जो है वो हिंड ब्रेन का पार्ट नहीं होता, वो किसका पार्ट होता है? फोर ब्रेन का, है ना। हिंड ब्रेन का मतलब होता है पश्च मस्तिष्क और फोर ब्रेन का मतलब अग्र मस्तिष्क। ओके, तो फिफ्थ का क्या हुआ? डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कितने लोगों के अब तक पाँच के पाँच सही हो गए, जल्दी कमेंट करके बताओ, पाँच में से पाँच किसके सही हुए? चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, रेडी रहो, बिल्कुल तैयार। The function of control and coordination performed in plants by, control and coordination का फंक्शन जो होता है प्लांट्स में किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है? प्लांट हार्मोन्स, फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन या नन ऑफ these. कौन सा होगा? सिक्स्थ का ऑप्शन ए करेक्ट होगा, बिल्कुल प्लांट हार्मोन्स। ये कल मैंने आपको पढ़ाया था पिछले वीडियो में, अगर जिन लोगों को नहीं पिछली वीडियो देखी तो वो वीडियो जरूर देख लेना, ताकि आपके सारे क्वेश्चन वहाँ कवर हो जाएंगे। ओके, उसके बाद आपको बहुत मजा आएगा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने में। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। The downwards movement, the, the downward movement in response to gravitational force of the plant is called. जो डाउनवर्ड यानी नीचे की ओर जो मूवमेंट होता है किसके रेस्पॉन्स में? Gravitational force of the plant is called, यानी पौधे जो झुक जाते हैं या जो भी इसमें जो डाउनवर्ड मूवमेंट जो होता है परिवर्तन, वो किसकी वजह से होता है? Phototropism, chemotropism, geotropism, none of this. तो देखो ग्रेविटेशन की बात हुई, ग्रेविटेशन यानी धरती के लिए एक फोर्स होता है, धरती के अंदर है ना, पृथ्वी के पास एक फोर्स है जिसे हम बोलते हैं ग्रेविटेशन फोर्स या ग्रेविटी, आप सिंपल लैंग्वेज में समझो। तो ये पृथ्वी यानी अर्थ की बात हो रही है, अर्थ की बात हो रही है तो ऑप्शन कौन सा होगा बताओ जल्दी। कल ही बताया था जियो, जियो का मतलब ही होता है जियोग्राफी, सुना है ना आपने, भूगोल, हाँ तो जियोग्राफी सुना होगा आपने। तो जियोग्राफी का मतलब क्या होता है? भूगोल यानी भू का मतलब धरती, और जियो जहाँ लग जाए आगे, ये रूट वर्ड्स जिस याद रखोगे ना, अगर आपने इंग्लिश की वीडियो देखी होगी वन वर्ड की, या रूट वर्ड्स जो मैंने आपको, अ, पीडीएफ दे रखा है वो पढ़ा होगा तो आधे क्वेश्चन तो आप ऐसे ही कर दोगे बायो के। जियोट्रॉपिज्म, जियो का मतलब अर्थ, और उससे ही आपका क्लियर हो जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर एट, बहुत बढ़िया चल रहा है आप लोग, कई लोगों के आंसर बहुत सारे सही आ रहे हैं।
Memory is related to, memory जो है किससे संबंधित है? कल ही बताया था आपको पिछले वीडियो में, सेरिब्लम, सेरिब्रम, पोन्स या ऑल्फैक्टरी लॉब्स। चार ऑप्शन है, चार में से कौन सा होगा? एट्थ का ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा, cerebrum. Okay, question number 9 देखते हैं। Name the bony cover box in the skull which protects the brain. तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करो कौन सा होगा? क्रेनियम। बिल्कुल, क्रेनियम जो होता है वो क्या करता है, वो ब्रेन को कवर करके रखता है, यानी उसको प्रोटेक्ट करता है। ब्रेन बॉक्स अब बोल सकते हैं उसे, क्रेनियम को। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। Reflex actions are controlled by, reflex actions किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है? तो ये मैंने कल जब आपको स्पाइनल कॉर्ड के बारे में पढ़ाया था तो वहाँ बताया था ना, हाँ, तो इसलिए आंसर क्या होगा टेंथ का option B correct. Spinal cord जो है वो रिफ्लेक्स एक्शन को कंट्रोल करता है। रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है आपको पता है, इमीडिएट रिस्पॉन्स जो हम देते हैं उसी को हम बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। जैसे आपने गर्म प्लेट को छुआ और एकदम से हाथ हटा लेते हो। Question number 11, who named the term hormone. Hormone जो नेम है, हार्मोन जो टर्म है, ये इसका नेम किसने रखा कि इसे हार्मोन पहली बार किसने कहा? चार ऑप्शन है, जल्दी से कमेंट करो, ये तो पता है आपको। हाँ, कई सारे कमेंट आ रहे हैं। मेंडल तो होगा नहीं, डार्विन होगा नहीं, जॉनसन नाम हमने सुना नहीं यहाँ पे। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, कल मैंने आपको बताया था। और ये कौन से ईयर में? 1903 में। Okay, question number 12, other name of endocrine gland. अब एंडोक्राइन ग्लैंड देखो, कल वाली वीडियो में मैंने जो उसमें ग्लैंड के बारे में नहीं पढ़ाया था, लेकिन ग्लैंड के की एक सेपरेट वीडियो मैंने बना रखी है, तो आप दोनों वीडियो देखो, आपको ग्लैंड के बारे में भी क्लियर हो जाएगा और वो भी पूरा चैप्टर कवर करा दिया है आपका। तो एंडोक्राइन ग्लैंड का दूसरा नाम क्या है? Ducting gland, normal, ductless gland या नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर होगा ductless gland. Okay, option C correct होगा। Question number 13, master gland in human body is. Master gland कौन सी ह्यूमन बॉडी में? थायराइड है, एड्रिनल है, पैराथायरॉयड या फिर पिट्यूटरी। तो मास्टर ग्लैंड किसे बोला जाता है? पिट्यूटरी को, यानी पीयूष ग्रंथि को। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। क्लियर है? कुछ बच्चे, कुछ हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स भी होते हैं और कहते हैं हिंदी मीडियम में चाहिए, तो मैं आपको बताऊँ, आपको आगे चलकर इंग्लिश मीडियम में सारी चीज़ें पढ़नी है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी इंग्लिश मीडियम में, जैसे बहुत सारे बच्चे पॉलिटेक्निक की तैयारी कर रहे हैं, वो चैनल से जुड़े हुए हैं, तो जो बच्चे पॉलिटेक्निक के लिए जो अभी कमेंट कर रहे हैं पॉलिटेक्निक से रिलेटेड स्टूडेंट्स, उनको मैं बताऊं तो आपको एडमिशन लेने के बाद इंग्लिश मीडियम में साइंस पढ़नी है, तो अभी से इंग्लिश मीडियम की प्रैक्टिस करो, आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 13 का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। Which of the following is called super master gland. इनमें से कौन किसे सुपर मास्टर ग्लैंड कहा जाता है? मास्टर ग्लैंड तो बोला कि किसे? पिट्यूटरी को, और पिट्यूटरी को जो कंट्रोल करता है उसी को हम क्या बोलते हैं? Super master gland. ये मैंने आपको ग्लैंड वाली वीडियो में बताया था। बताओ कौन सा आंसर होगा सही, जल्दी से। बहुत सारे आंसर आ रहे हैं। Option C very good. Fourteenth का ऑप्शन सी, हाइपोथैलेमस को बोलते हैं हम सुपर मास्टर ग्लैंड, क्योंकि ये पिट्यूटरी को कंट्रोल करता है। ओके, पीयूष ग्रंथि को।
क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। A plant hormone that cause wilting of leaves is, कल ही बताया था और ये आपको पिछले साल Delhi Polytechnic के एग्जाम में, एसएससी के एग्जाम्स में, कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, क्वेश्चन आते रहता है ये कि कौन से हार्मोन की वजह से जो पौधों की या पेड़ों की पत्तियाँ झड़ जाती हैं, है ना, इसे स्ट्रेस हार्मोन भी बोलते हैं। कौन सा होगा? Option D, abscisic acid. Okay, fifteenth का ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन हुआ। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। Increasing the height of the plant is due to, पौधों की जो हाइट बढ़ती है वो किसकी वजह से बढ़ती है, यानी कौन से प्लांट हार्मोन की वजह से बढ़ती है? तो ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन्स या एब्सिसिक एसिड, कौन सा होगा ऑप्शन सिक्सटीन्थ का? Very good, option A correct होगा सिक्सटीन्थ का A. Seventeenth, the name of the male hormone from the following is, male hormone का नाम बताना इन चारों में से, तो ये तो आपको पता होगा, जल्दी से बताओ कौन सा होगा? A B C D. Option A क्या है? एस्ट्रोजन। ऑप्शन बी क्या है? टेस्ट टेस्टोस्टेरोन। ऑप्शन डी क्या है? Option C progesterone. Option D क्या है? थायरोक्सिन। चार ऑप्शन है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन मेल हार्मोन का सेवनटीन्थ का option B. Very good. Option A नहीं होगा, ऑप्शन ए जो होता है वो फीमेल ऑर्गन, फीमेल हार्मोन होता है, ऑप्शन बी जो है वो male. Okay, question number eighteenth देखते हैं। The name of female hormone, आ गया वही क्वेश्चन जो अभी मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये तो आप बता सकते हो आसानी से, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, पहले ही आपको बता दिया गया है। Very good. Question number 19 पे आते हैं। The response of plant towards water is, अब वाटर की बात हो रही है, प्लांट का रेस्पॉन्स किस की तरफ? पानी की तरफ होता है, तो वाटर यानी हाइड्रो, हाइड्रो का मतलब भी क्या होता है? पानी, तो रूट वर्ड से आप क्लियर हो जाओगे। ऑप्शन बी करेक्ट हुआ 19 का, हाइड्रो पानी के लिए यूज होता है और यहाँ पे भी वाटर की बात कर रहा है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हुआ, बाकी ऑप्शन को देखना भी नहीं था। Question number 20, A B A is a, A B A क्या है? Hormone, plant hormone, animal hormone, enzyme. तो ए बी ए का मतलब होता है क्या? Abscisic acid. एब्सिसिक एसिड होता क्या है? तो प्लांट हार्मोन होता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। क्लियर है? ए बी ए की फुल फॉर्म पूछी जाए तो वो भी आप नोट कर लेना, क्या होता है? Abscisic acid. Question number 20 का ऑप्शन बी करेक्ट हुआ। अभी भी जो लोग वीडियो को लाइक नहीं करे जल्दी से वीडियो को लाइक करो यार, लाइक्स बढ़ाओ फटाफट जल्दी से, और शेयर करना रुकना नहीं चाहिए। और जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको और भी ऐसी वीडियो मिलते रहे, उन सबका नोटिफिकेशन मिलता रहे। बेल आइकन भी प्रेस कर लेना साथ साथ। Question number 21, which of the following is a gaseous hormone. इनमें से कौन सा गैसियस हार्मोन है? कौन सा होगा? कल बताया था आपको गैसियस हार्मोन कौन सा होगा, पिछली वीडियो में बताया था ना, हाँ इथाइलिन, ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। काफ़ी लोगों ने पढ़ा है, पिछली वीडियो देखी है, क्योंकि कमेंट बहुत सही सही भी आ रहे हैं, कुछ लोग गलत भी कर रहे हैं, उन लोगों को थोड़ा सा डाउट है, तो आप ज़रा जाके एक बार वीडियो को दोबारा देखो, गलत कमेंट मत करो, आपके गलत होते जाएंगे ज़्यादा। वीडियो को अच्छे से देखा करो, ठीक है। Question number 22, olfactory receptors and phonoreceptors are organs that sense. अब ये क्वेश्चन भी आपको अगर नहीं भी पता तो भी आप इतना तो समझ सकते हो कि आप आंसर टिक कर सकते हो एग्जाम में। देखो फोनो अभी बताया था, फोनो का मतलब क्या होता है, फोनो का मतलब होता है साउंड। और फो देखो पहले ऑल फैक्ट्री की बात की फिर फोनो की। ऑल फैक्ट्री जो रिसेप्टर्स हैं वो ऑल फैक्ट्री स्मेल के लिए होता है। अगर ये यहाँ पे कन्फ्यूजन भी है तो आपको फोनो का मतलब पता है क्या होता है, साउंड। तो ऑप्शन साउंड एक ही ऑप्शन में देख के आप अगर इधर का डाउट भी होता तो फोनो और साउंड को देख के तो आप टिक ही कर सकते हो। यानी 22 का ऑप्शन कौन सा होगा, option B. Question number 23, hormone responsible for closing of stomata in plants. तो कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है स्टोमेटा की क्लोज होने पे? ये भी एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। स्टोमेटा यानी रंध्र जो पौधे में होता है, है ना, तो वो उसकी क्लोजिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सा होता है, उसके क्लोज करने के लिए, बंद करने के लिए? ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। 23 का ऑप्शन ए एब्सिसिक एसिड की वजह से होता है ये। Question number 24, the largest cell in the body is. Largest cell कौन सा होता है? Nerve, nerve cell, white blood cells यानी W B C, red blood cells और एपिथ-, एपिथेलियल सेल्स। तो कौन सा ऑप्शन होगा 24 का? ऑप्शन ए नर्व सेल, तंत्रिका कोशिका, ये तो सबको पता है। Question number 25, the point of junction of two neurons is called. The point of junction of two neurons is called, किसे बोलते हैं? साइनेप्सिस। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। कल इसको समझाया था मैंने बहुत अच्छे से, इसके दो डेफ-, डेफिनेशन आपको बताई थी, एक शॉर्ट में और एक थोड़ा सा एक्सप्लेन किया था बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में कि क्या होता है कि दो-, जो दो न्यूरॉन्स होते हैं उनके बीच में जो स्मॉल गैप होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, साइनेप्स। ओके, तो वही जंक्शन की बात की गई है दो न्यूरॉन्स के बीच में। तो क-, अब तक हम 25 क्वेश्चन कर चुके हैं। अब 25 में से 25 में से देखते हैं आप लोगों के कितने सही हुए हैं, जल्दी से कमेंट करके बताओ। 25 में से कितने कितने लोगों के है कोई 25 आउट ऑफ 25? 20, 21, 22 कितने? 15 प्लस वाले कितने हैं? वेरी गुड। चलो नेक्स्ट देखते हैं question number 26, instrument which can record electrical activity of the brain is. बताओ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो ब्रेन की रिकॉर्ड करते हैं उसे क्या बोलते हैं? तीन चार ऑप्शन है आपके पास, चार ऑप्शन है, बताओ।
बताओ कौन सा होगा? पहला ऑप्शन सुना है कभी? ये किसके लिए होता है? ये बीपी, ब्लड प्रेशर मेजर करने के लिए होता है। दूसरा ऑप्शन सुना है? ईसीजी सुना होगा ना, ईसीजी, इसी के फुल फॉर्म भी है। देखो एक ही क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ सुना होगा ना, ईसीजी, ये किसके लिए होता है? ये हार्ट के लिए होता है। और ईईजी, पेस मीटर तो होता नहीं यहाँ पे, ईईजी जो होता है वो किसके लिए होता है? वही होता है ब्रेन एक्टिविटी को मेजर करने के लिए, यानी ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ओके, इसको तोड़ तोड़ के पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? यहाँ से इलेक्ट्रो अलग से पढ़ना, उसके बाद क्या पढ़ोगे? एनसेफेलोग्राम, ये अलग कर लेना और फिर ग्राम को अलग कर लेना, तो अपने आप समझ में आ जाएगा। इसके फुल फॉर्म इस तरीके से याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। Which is the most complex and specialised part of the brain. Complex सबसे जटिल और विशेष पार्ट कौन सा होता है ब्रेन का? ये भी हमने वीडियो में पढ़ा था, जल्दी से बताओ। ऑप्शन सी करेक्ट होगा बिल्कुल। सेरिब्रम जो होता है वो मोस्ट कॉम्प्लेक्स पार्ट होता है। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ चलते हैं। Which fluid protects brain from mechanical shocks. Okay, कौन प्रोटेक्ट करता है, कौन सा फ्लूइड? ये मैंने आपको पिछले वीडियो में नहीं बताया, रह गया था वहाँ टाइपिंग करना, बताना भूल गया था। तो इसका सही ऑप्शन कौन, कौन सा होगा जल्दी से बताओ, कुछ लोगों को पता है। Very good, option B correct होगा, cerebro spinal fluid, cerebro spinal fluid, option B बिल्कुल सही है। Question number 29, number of cranial nerves arising from brain, ये भी पढ़ाया गया वीडियो में, बताओ क्या होगा number of cranial nerves arising from brain. Question number 29, जल्दी क्या होगा, कितने होंगे? 12, यानी ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ओके, ब्रेन से कितने होते हैं? 12, और स्पाइनल कॉर्ड से कितने होते हैं? 31। ओके, चलिए आगे देखते हैं question number 30। Negative geotropism is shown by. Negative geotropism किसके द्वारा दिखाया जाता है, किसमें होता है? रूट में, लीव्स में, स्टेम में या नन ऑफ these? तो किसमें होगा नेगेटिव? नेगेटिव जो होगा रूट में, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं रूट में नहीं होता, रूट में पॉजिटिव होता है, स्टेम में जो होगा वो क्या होता है? नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म। तो क्वेश्चन नंबर 30 का क्या होगा? ऑप्शन सी करेक्ट होगा। 31, the brain is responsible for, brain किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है? Thinking, regulating the heart beat, balancing the body या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि सोचने के लिए भी, हार्ट बीट को रेगुलेट करने के लिए और बॉडी बैलेंस करने के लिए भी ब्रेन रेस्पॉन्सिबल है। क्वेश्चन नंबर 32 की तरफ बढ़ते हैं। Artificial ripening of fruits carried out by. Artificial यानी कि आपने देखा होगा गाँव में अब जब रहते हो या यहाँ पे शहरों में भी फलों को पकाया जाता है, है ना, या फल पकते हैं, तो फलों को पकाने के लिए हम अलग-अलग कुछ ना कुछ चीज़ें यूज करते हैं ना, तो वैसे ही आर्टिफिशियल जो फलों को पकाया जाता है वो किसके द्वारा पकाया जाता है? आर्टिफिशियल का मतलब क्या हो गया? मानव के द्वारा। तो कैसे पकाओगे आप? ऑक्सीजन की हेल्प से, साइटोकाइनिन की, इथाइलिन की या जिब्रेलिन? तो क्वेश्चन नंबर 32 का ऑप्शन कौन सा सही होगा? Option C, ethylene.
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ लोगों ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से लाइक करो भाई। Question number 33, which of the following endocrine glands is unpaired? इनमें से कौन सा एंडोक्राइन ग्लैंड जो है वो अनपेयर्ड होता है? ओवरी, टेस्टिस, पेनक्रियाज या एड्रिनल? क्वेश्चन नंबर 33 जल्दी से बताओ। ऑप्शन सी करेक्ट है, बिल्कुल पेनक्रियाज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। Question number 34, gigantism result due to, मतलब जो दानवपन जो बोल सकते हो या बहुत ज़्यादा किसी के बॉडी में विकास जो हो जाता है वो किसकी वजह से होता है? तो excess secretion of thyroxine, less secretion of thyroxine, excess secretion of growth hormone, less secretion of growth hormone. चार ऑप्शन है ऐसे हैं, चारों कंफ्यूज करने वाले लग रहे हैं, जल्दी से बताओ क्या होगा। 34 का ऑप्शन सी करेक्ट होगा, excess secretion of growth hormone. Growth hormone जब का जब ज़्यादा सिक्रेशन, ज़्यादा ग्रोथ ग्रोथ हार्मोन उत्पन्न होते निकलती हैं तो उस केस में ये दाना वाली सिचुएशन पैदा हो जाती है। ओके, और ये पता है ये सारे क्वेश्चन मैंने बहुत सारे आपको ना Biology के इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन एक पीडीएफ प्रोवाइड की थी, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने उसकी प्रैक्टिस कर ली होगी। उसमें आंसर की भी मैंने आपको दिया था, और जिन लोगों ने इनको नहीं, जिन लोगों के पास वो पीडीएफ नहीं है अभी भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दे दूंगा मैं आपको। Question number 35, in humans number of spinal nerves is, ये तो मैंने अभी आपको बताया था, बताओ क्या होगा। नंबर ऑफ स्पाइनल नर्व्स कितने होते हैं? क्वेश्चन नंबर 35 का क्या होगा? 31 पेयर, 32, 33 या 36? बिल्कुल सही, 31 पेयर्स, ऑप्शन ए करेक्ट होगा 35 का। Next question, balance and posture of the body is controlled by, balance and posture of the body is control by, किसके द्वारा कंट्रोल होता है? मेडुला, पोन्स, सेरिब्रम या सेरिबलम? कौन सा होगा 36 का? ऑप्शन डी करेक्ट होगा। बैलेंस ऑफ द बॉडी जो भी होता है, कल मैंने आपको बताया था वो किसके द्वारा होता है? सेरिबलम के द्वारा। मैंने बताया था जब ये जो अल्कोहल जो होता है सेरिबलम को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, जिसकी वजह से हमारी स्पीकिंग पे कंट्रोल नहीं होता, तो बहुत ज़्यादा हम बोलते रहते हैं। दारू पीने वाले को देखा होगा ना, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, वो इसी वजह से होता है क्योंकि वो अल्कोहल सेरिबलम को अफेक्ट करता है, फिर उसके बाद उनका कंट्रोल जो है बोलने पर ख़त्म हो जाता है और फिर वो कुछ भी बोलते रहते हैं और वो हिलते डुलते भी वो इसी की वजह से होता है। वो दारू पीने के बाद देखा होगा ना आपने कैसी हालत हो जाती है उनकी, क्योंकि जो बॉडी है वो बैलेंस नहीं कर पाती, सेरिबलम उनके कंट्रोल में नहीं रहता। Question number 37, spinal cord originates from, spinal cord कहाँ से उत्पन्न होता है, कहाँ से बनता है? तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, आप इजीली बता सकते हो, मेडुला से, पोन्स से, सेरिब्रम से या सेरिबलम से। कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option A, medulla. Question number 38, Iodine is necessary for the synthesis of which of the following hormone, मतलब कौन से हार्मोन के निर्माण के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है या आयोडीन आवश्यक है? ऑक्सीन, थायरोक्सिन, एड्रेनालिन या इंसुलिन। तो एड्रिनल तो आपने सुना होगा, थायरोक्सिन सुना होगा, ऑक्सीन सुना होगा, इंसुलिन, नाम तो सारे सुने होंगे, लेकिन इनमें से होगा कौन सा, है ना। आपने सुना होगा कि नमक की कमी से थायराइड, ये सारी ऐसी प्रॉब्लम, तो उसी से रिलेटेड क्या होगा? थायरोक्सिन। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। Question number 39, taste receptors are, taste के लिए कौन सा रिसेप्टर्स होता है? जल्दी से बताओ, ये तो आपको पता होगा। क्वेश्चन नंबर 39 का कल ही बताया था, बिल्कुल ऑप्शन बी करेक्ट होगा, है ना। फोटो तो लाइट के लिए होता है, ऑल फैक्ट्री जो होता है वो किसके लिए होता है, अभी बताया था, याद है या भूल गए है? और ये आपने पढ़ा नहीं टेंगो, और ये आपने कल पढ़ा था, बिल्कुल ये टेस्ट के लिए होता है। ओके, जो भी हम स्वाद की बात करते हैं, पढ़ना आता है ना, gustatory receptors. Question number 40 देखते हैं। Select the mismatched pair from the following, इनमें से कौन सा मिसमैच पेयर है, मतलब कौन सा, किसका मिलान गलत किया गया है? Ovary, estrogen, pancreas, insulin, testis, thyroxine, pituitary gland, growth hormone. तो कौन सा होगा? चल क्वेश्चन नंबर 40 का ऑप्शन कौन सा होगा, जल्दी कमेंट करो। ओवरी, एस्ट्रोजन बिल्कुल सही है, पेनक्रियाज, इंसुलिन क्या लग रहा है, क्या लगता है आपको? सही है बिल्कुल। टेस्टिस, थायरोक्सिन नहीं होता, ऑप्शन सी गलत है। ओके, और ऑप्शन डी तो pituitary gland growth hormone already है, तो बिल्कुल ये भी सही है। आपसे एक क्वेश्चन ऐसा भी पूछा सकता है कि which of the following is growth hormone, तो आपका आंसर क्या होगा? पिट्यूटरी। तो ये भी ध्यान रखना, यानी इस 50 क्वेश्चन में भी 50 से ज़्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो तो। क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ देखते हैं। In flowering, in flowering plants, यानी फूलों वाले जो, फूल वाले जो पौधे होते हैं, the growth of the pollen tubes towards ovules is an example of, किसका एग्जाम्पल होता है? तो ये केमिकल चेंजेस होता है, तो इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं? Chemotropism. Okay, question number 41 का कौन सा होगा? ऑप्शन बी करेक्ट होगा। Question number 42, which of the following glands has both exocrine and endocrine part, कौन से ग्लैंड का में एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों पार्ट होते हैं, अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी ग्रंथि, कौन सा होगा? 42 का जल्दी से बताओ। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, pancreas. Okay, question number 43, which of the following is a voluntary action, इनमें से कौन सा वॉलेंट्री एक्शन है, कौन सा ऐच्छिक क्रिया है? कल आपको बताया था ना वो एक्शंस तीन टाइप के, वॉलेंट्री एक्शन, इनवॉलेंट्री और रिफ्लेक्स एक्शन। वॉलेंट्री जो होता है हम अपनी इच्छा से करते हैं, वॉमिटिंग अपनी इच्छा से करते हो नहीं, वो हो जाती है। Beating of heart, heart beat यानी जो होता है वो भी अपने आप चलता है, अपनी इच्छा से करना होता तो फिर तो करते रह जाते हैं।
और सलाइवेशन जो है ये, ये भी आपने पढ़ा है कि क्या होता है, लार जो टपकना होता है जानबूझ के टपका तो अपने आप टपक जाती है, है ना। गुलाब जामुन देखा हो और बस। और चौथा जो है च्यूइंग यानी चबाना, चबाना ये अपनी मर्जी से करते हो, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा 43 का। ओके, तो वॉलेंट्री एक्शन के लिए ऑप्शन कौन सा होगा, option D. Question number 44 की तरफ चलते हैं। Which of the following pairs is a mismatch. इनमें से कौन सा पेयर जो है मिसमैच यानी मिलान गलत किया गया है, जल्दी से बताओ। इलोंगेशन ऑफ सेल के लिए auxin, growth of stem gibberellin, promotion of cell division cytokinin और फोटो, फोटोपीरियोडिज्म क्या होगा, इथाइलिन। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? देखो ऑक्सिन जो होता है इलोंगेशन ऑफ सेल्स के लिए होता है, बिल्कुल उसके इनलार्जमेंट के लिए। जिब्रेलिन जो होता है ग्रोथ ऑफ स्टेम के लिए होता है। साइटोकाइनिन जो होता है प्रमोट करता है सेल डिवीजन को, बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी गलत है क्योंकि इथाइलिन जो होता है वो आर्टिफिशियल राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स के लिए होता है या गैसियस हार्मोन के लिए भी यूज किया जाता है इसे। ओके, तो ऑप्शन डी यहाँ पे मिसमैच है। क्वेश्चन नंबर 45, बहुत बढ़िया से खेल रहे हो आप लोग, बहुत बढ़िया मज़ा आ रहा है आप लोगों को भी और मुझे भी, कमेंट्स अच्छे आ रहे हैं। Which plant hormone promote cell division, which plant hormone promote cell division कौन सा होगा? 45 का ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन या एब्सिसिक एसिड। अभी तो बताया सेल डिवीजन के लिए पिछले क्वेश्चन में ही, साइटोकाइनिन, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। चलो 46 क्वेश्चन देखते हैं। Any change in the environment to which an organism response is called. ये तो बहुत आसान है, कल की वीडियो का जो मैंने पिछले पिछले वीडियो में इसको समझाया था पूरे चैप्टर में, पहला वर्ड यही था, कौन सा? स्टिमुलस। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, यानी उद्दीपन बोलते हैं, यानी जो भी पर्यावरण में, वातावरण में जो भी परिवर्तन होता है, जो भी चेंज होता है, उसके, उसके अनुसार हमारा जो हम हैं या कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो किस प्रकार रेस्पॉन्स करता है या अनुक्रिया करता है, उसी को हम बोलते हैं क्या, स्टिमुलस या उद्दीपन हिंदी में। 46 का ए। 47, which gland secretes the growth hormone. जल्दी से बताओ कौन सा है जो ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट्स करता है, स्टार्टिंग में बताया था वीडियो में, पिट्यूटरी ग्लैंड, थायराइड, हाइपोथैलेमस या एड्रिनल। तो इसका सही आंसर होगा 47 का ए, पिट्यूटरी ग्लैंड, पीयूष ग्रंथि। उम्मीद करता हूँ मज़ा आ रहा होगा आपको, कैसी लग रही है Science में पढ़ा रहा हूँ तो आपको मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि मैं तभी आगे और वीडियोज़ बनाने की सोचूंगा Science से। अदरवाइज मैथ तो मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ, इंग्लिश पढ़ा ही रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 48, और diabetic patients from deficiency of which hormone. Diabetic, diabetes के मरीज का सुना होगा ना आपने, वो कौन से हार्मोन्स की कमी की वजह से होता है उनको डायबिटीज़? थायरोक्सिन, या फिर ये टाइपिंग थोड़ी सी गलत हो गई यहाँ पे, ओके। और ये बोथ ए एंड बी, तो बोथ ए एंड बी का मतलब ही नहीं बनता क्योंकि इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा, option D, insulin.
ओके, इंसुलिन का इंजेक्शन भी दिया जाता है, उन्हें पता होगा ना आपको कि जब वो डायबिटीज़ के पेशेंट को कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है, इंसुलिन। अगर आप जिससे एग्जाम में पूछा जाए तो आप बता देना, ध्यान रखना। Question number 49, the leaves of mimosa are sensitive to. Mimosa leaves किसे बोलते हैं? मिमोसा जो है वो छुई मुई का पौधा आपने सुना होगा हिंदी में, उसी को बोलते हैं। तो वो सेंसिटिव होता है किसके लिए? टच के लिए, छुई मुई, टच मी नॉट, सुना होगा ना। ऑप्शन सी, 49 का सी। सॉन्ग मत गाना, touch me touch me. Question number 50, which of the following is called tear gland. इनमें से कौन सा अश्रु ग्रंथि है जिससे आंसू निकलते हैं, है ना। रोना नहीं है, 50 क्वेश्चन सही किया आपने, खुश होने की बात है। कौन सा होगा tear gland? Pineal gland, lacrimal gland, pituitary gland या थैलेमस ग्लैंड? चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से बताओ। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, देखते हैं है कोई 50 पे से 50 वाला, क्या होगा? कुछ लोग कह रहे हैं पीनियल, लैक्रिमल, पिट्यूटरी, थैलेमस। बिल्कुल सही है, लैक्रिमल इसका सही आंसर है। ये आपने ग्लैंड वाली वीडियो में देखा होगा, मैंने बताया था कि टीयर ग्लैंड किसे बोलते हैं, लैक्रिमल ग्लैंड को। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा 50 क्वेश्चन सर्च करने में, 50 में से किसके कितने सही हुए। वीडियो के बाद अब सेशन एंड हो रहा है तो उसके बाद ज़रूर कमेंट करना ताकि बाकी लोग भी चेक कर सके और आप उनसे कंपैरिजन कर सको, पता चल सके कि आप आगे आपकी तैयारी कैसी चल रही है, आप आगे चल रहे हो या दूसरे लोग आगे चल रहे हैं। और हाँ, अपने सभी फ्रेंड्स को भी इन्वाइट किया करो ताकि वो भी अपने आप को चेक कर सके कि उनके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, और आप फिर कंपैरिजन करोगे। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक दूसरे से अपने आप से तो कंपटीशन होना ही चाहिए, लेकिन साथ में हमें ये भी देखना है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमें दूसरों को भी पीछे छोड़ना है, तभी हम आगे निकलेंगे। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शानदार क्वेश्चनों के साथ। फिर आप चैनल से जुड़े रहिए, दूसरों को जोड़ते रहिए। जल्दी ही 50 के पूरे होने वाले होंगे हमारे, और हो जाएंगे ऐसा 50 के पूरे होते आपके लिए कुछ ना कुछ सरप्राइज भी होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.